नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहधी महतोपून जानकारी को ले करके जी हाँ आई आज हम सभी जानते हैं गाजर के फायदे और नुकसान के संबंध में स्वास्थ विर्षे शग्यों की माने तो गाजर स्वास्थ के लिए सर्वुतम आहार में से एक है गाजर अनेक पोश्टे गुनों से भरपूर है इसमें विटामिन A, C, K और B, A, पैंटो थेनिक एसीड, फोलेट, पोटेशियम और लोह तामबा और मैगनीज जैसे और भी ख और अच्छी बात तो यह है कि गाजर पूरे वर्ष बाजार में आसानी से उपलब्द होती है आप इसको अपने सालाद में मिला कर खा सकते हैं या फिर सबजी या सूप या फिर मिठा से भरे जूस का भी सेवन कर सकते हैं आएए अब हम सभी जानते हैं सबसे पहले कि गाजर से क्या क्या फायदे हमको हो सकते हैं गाजर के फायदे सबसे पहले आँखों के लिए जी हाँ गाजर से सबसे उत्तम स्वास्थ गुणों में से एक है स्वस्थ दृष्टी गाजर में विटामिन A के उच्छ मातरा खिलाब आँखों की रक्षा करता है तो आज ही से गाजर खाना आरम करें और अपनी आँखों को स्वस्थ रखें गाजर के रस के फायदें आपको कैंसर से भी दूर रखते हैं गाजर के कैंसर रोधी गून इसके स्वास्थेलाब की अन्य उपलब्धी हैं गाजर में बिमारियों से लड़ने की शमता प्रदान करते हैं अनुशन धानों में यह बात साबित किया गया है कि गाजर में उपस्थित फायटो न्यूट्रेंट्स और अन्य घटक कैंसर के विकास को बाधित करने में सक्षम हैं ज्यादातर अध्यायनों के अनुसार गाजर के रस का एक डिढ़ कप कुछ हपतों के लिए दैनिक रूप से पीने से कैंसर पर महत्वपून साकारात्मक प्रभाव पड़ता है इसके अलावा गाजर का नियमित सेवन फेफडों कोलेस्ट्रोल और प्रोस्टेट कैंसर के खत्रे को कम करने में भी उपयोगी हैं गाजर के अन्य प्रोस्टेइन से भरपूर है जो काफी अच्छे एंटियोक्सिडेंट्स हैं और कोलेस्ट्रोल का विरोध करने में और दिल का दोरा पढ़ने के खत्रे को कम करने में भी मददगार हैं इसके अलावा गाजर में पोटैशियम आपके रक्त वाहिकाउं और धमनियों को काउटने लगे तो फटा-फट एक गाजर का सिवनाप कर लेगाजर खाने के फायदों में से एक मुख्या फायदा है कि ये मौखिक स्वास्टे को सुधारता है जी हाँ गाजर आपके मौखिक स्वास्टे के लिए बहत ही फायदे मंद है collaborated वर्धक स्वाधिष्ट सबजी क को चबाकर खाने से दांट के मैल एवं उसमें फसे भोजन के कण दूर हो जाते हैं जो आपके दांट एवं मसूडों को साफ रखने में मदद करते हैं इसके अलावा गाजर सलाईवा के उत्पादन को उत्तेजित करते हैं और स्वभाविक रूप से शार्य होने की वजह से मुह में बैक्टीरिया के विकास पर भी रोक लगाता है जो कैविटी मुह से दुरगंद और अन्य मौखिक स्वास्ते समस्याओं को दूर रखता है गाजर विटामिन सी का भी एक प्रचूर सुरोथ है जो योजी तंत दांत एवं मसूडों के स्वास्ते को सुनिश्चित क अपने दांत और मसूणों को स्वस्त रखने के लिए गाजर को मजे से चबा चबा करके अप खाएं इसके साथ साथ गाजर के गुन हैं दिल की विमारी में भी उतने ही ज्यादा लाबकारी जिहां हावर्ड विश्व विद्याले के वैज्ञानी को द्वारा किये गए लोग रोजाना गाजर का सेवन करते हैं उनमें 68% तक स्ट्रोक से ग्रस्थ होने की संभावना कम हो जाती है इसके अतिरिक्त दैनिक रूप से एक गाजर खाने से 68% तक दिल के दोरे के खत्रे को कम किया जा सकता है जिसका श्रेय गाजर में मौजूद बीटा के रोटीन के उचस्तर को दिया जाता है श्ट्रोक होने के खत्रे को कम करने के लिए कम से कम पांच बार एक हपते में गाजर खाना शुरू कर दें आप गाजर खाने के एक अन्यलावों में से है कि ये आपके छेहरे को निखारता है यानि कि आपकी खुबसूरती को निखारता है एंटी कि उप्योगी होता है गाजर सुरी की हानिकारक अंट्रा वाइलेट कि वर्ण से तवचा की रक्षा करती है और शतिग्रश्ट तवचा के उत्तकों के सुधार में भी मदद करती है गर्मियों में गाजर का रस पीने से गाजर तवचा के लिए एक शक्तिशाली प्राकृतिक स त्वचा का बचाओ करती है इसके अलावा गाजर त्वचा को स्वस्त चमकदार और जीवन तरखने के लिए भी उपयोगी है त्वचा को एक नया निखार देने के लिए आप गाजर से चेहरे के लिए एक सरल और आसान सा मास्क बना सकते हैं थोड़े से शहद में दो बड़ इसके साथ साथ गाजर से आपका पाचन तंतर भी बेहद मजबूत होता है इसके साथ साथ गाजर का लाव होता है कि ये आपके पाचन स्वास्ते को सुधारता है जी हाँ इस कुरकूरी सबजी में पर्याप्त मातरा में आहार फाइवर शामिल है जो पाचन स्वास्ते को ब पाचन तंत्र के माध्यम से आसानी से पारित करने के लिए भी मददगार है इसके अलावा यह अमाशयरस के स्त्राव को उत्तेजित करता है गाजर का उपयोग लिवर की रक्षा करने में भी किया जाता है गाजर आपके लिवर की पर्यावरन रसायन के विशाक्त प्रभावो से रक्षा करती है इसमें उच्छ मातरा में विटामिन ए पाया जाता है जो शरीर से विशाक्त पदार्थों के निकास में एक अहम भूमिका निभाती है इसके अतरीक्त यह लिवर में पित एवं जमा हुए वसा यानि के फैट को कम करने में सहायक है इसमें घुलन शील फाइ लिवर में जलन सूजन एवं संक्रमर को कम करता है जिससे हेपेटाइटिस शीरोसिस और पित स्थिरता जैसी लिवर समस्याओं से लिवर को संरक्षन मिलता है इसके अलावा गाजर मधुमेह में भी लाखकारी होता है यह मधुमेह को नियंत्रित करता है गाजर में भले हैं उच्छ चीनी सा मगरी पाई जाती है लेकिन यह अभी भी जो लोग मधु मेहरोगी हैं उनके लिए एक स्वास्थ वर्धक विकल्प है क्योंकि गाजर में उपस्थित प्राकृतिक चीनी शरीर द्वारा आसानी से ग्रहन किया जा सकता है हरांकि गाजर एक अपिक्षाकरित उंच ग्लाइसीमिक सुचकांख है परन्तु इसका ग्लाइसीमिक लोड बहुत ही कम है इसके अलाबा गाजर में निहित कैरोटेनाइड रक्त शरकराकेस्तर को नियंतरित कर उसे कम करने में मदद करते हैं यह इंसुलीन प्रतिरोध को भी प्रभावित कर मधुमेह रोग्यों को मधुमेह से लड़ने में मदद करते हैं गाजर में मौजूद महतोपून जैविक शारियत तत्व रक्त शरकराकेस्तर को संतुलित करने में मददगार हैं स्वस्त जीवन जीने के लिए मधुमेह से पिड़ित लोग रोजाना एक कप पके हुए गाजर का सेवन कर सकते हैं उनको लाव होगा इसके अलावा गाजर के रसके फैदे आपकी बढ़ती उम्र को भी रोकने में होते हैं यदि आप आगे आने वाले कई सालों तक खुबसूरत और जवान दिखना चाहते हैं तो कुछ सोचे मत और अभी से ही रोजान गाजर खाना आरम भकर दीजिए गाजर को उम्र छुपाने और बुढ़ापे से लड़ने के लिए बेहद ही उपयोगी और शदी माना जाता है बरतिवी उम्र को मात देने की कला की वजह से इसे शक्ति साली बुढ़ापे को कम करने वाली सबजी की भी उपाद ही दी गई ह यह मुख्य रूप से गाजर में बीटा के रोटीन के उपस्थिती के कारण है जो मेटाबलेज्म को संचालित कर कोशिकाओं के स्वास्थ को सुनिश्चित करता है इसके अलावा विटामिन सी का समरिध स्रोत होने की वजह से गाजर कोलेजोन के उत्पादन में भी सहायक है कोलेजोन त्वचा के लचीलेपन को बनाए रखने में अत्यंत महतोपून भूमिका निभाता है जो जुरियां रेखाएं और उम्र बढ़ने के अन्य लक्षन को रोकने में मदद करता है जुआ इस्थिती को बनाए रखने के लिए बस रोजाना गाजर के रस का एक गिलास आपको सेवन करना चाहिए लेकिन जो भी अवश्यद होती है हम आपको बताते हैं कि उसका जιतना फायदा होता है उसी के साथ-सात उसका लौस भी आपको हो सकता है ये भी जानना बहुत जरूरी होता है तो अभी तक तो हमने आपको पायदा बताया लेकिन आएद आए ते अधिक सेवन से सावधान रहें क्योंकि इसका ज्यादा मात्रा में सेवन करने से आपको कुछ एक दूश प्रभावों का सामना करना पड़ सकता है जैसे कि गाजर बीटा के रोटीन का एक बहुत अच्छा स्रोथ है जो आपके शरीर में विटामिन A की कमी की आपूर्ति क करता है परन्तु यदि आप इसका सेवन बहुत अधिक मात्रा में करेंगे तो इससे आपके शरीर का रंग फीका पड़ सकता है संभवता आपको गाजर से एलर्जी हो सकती है गाजर में चीनी का अस्तर उच्छ है इसलिए यदि आप मधुमेह से ग्रस्थ हैं तो गाजर का सेवन कच्छी रूप में ना करके उभाल करके करें अधिक मात्रा में गाजर खाने से आपके शरीर द्वारा मैगनीशियम, लोह, कैल्शियम, जिंक, इत्यादिक हनी जोके और शोशन पर असर पड़ सकता है यदि आप उचित मात्रा में गाजर का सेवन करेंगे तो इससे आपके पाचन स्वास्त में सुधारा सकता है वहीं दूसरी और अधिक मातरा में इसका उपयोग करने से आपको गैस, दस्त, पेट फुलना, पेट दर्द, इत्यादी जैसी पाचन संबंधी विकारों का सामना करना पड़ सकता है अधिक मातरा में गाजर या फिर उसके जूस इसका सेवन करने से स्तन का दूद का स्वाद बदल जाता है इसलिए स्तन पान करा रही महिलाओं को इसका सेवन सिमित मातरा में ही करना चाहिए हमने जो भी बातें और बिमारियां बताई इसका आपको खयाल रखना चाहिए क्योंकि घाजर एक स्वादिष्ट आहार होता है सब्जी है इस वज़ा से लोग इसका ज्यादा मातरा में सेवन कर लेते हैं इसलिए बहुत ज्यादा नहीं खाना चीज़े इसको आप अगर संतुलित मातरा में लेते हैं तो हमने जो भी लाभाप को बताए यह सारे लाभाप को इससे प्राप्त होंगे तो दोस्तों यी थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए गाजर के फायदों से रिलेटेड अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महतोपून जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों